और परिवर्तन की लहर चल रही है और इस बार नरेंद्र मोदी की नेतृत्व वाली भारतीय जनता पार्टी का कमल का निशान खिलेगा यहाँ पे। ये दोहरा मापदंड महागठबंधन का नहीं चलेगा।
इस बार कमर खिलना तय है और खिल गया, 6 तारीख का इंतजार है।
वो जो अपने आप को समझ रहे हैं कि मोकामा हमारा साम्राज्य है, उनके खिलाफ जनता है। मोकामा की जनता जंगल राज के खिलाफ है। हम 90 के दशक में बिहार को नहीं जाने देना चाहते।
कि मार्जिन की बात हो रही है, जीत तो हमारी पक्की है।
10,000 वोट से ज़्यादा आने नहीं जा रहा है इस बार। मोकामा की जनता बदलाव चाहती है और बदलाव हो गया है, होगा।
नमस्कार, मैं साकेत कुमार, आप live cities देख रहे हैं। मोकामा विधानसभा क्षेत्र में उपचुनाव को लेके आज मैं भाजपा के ऑफिस में आया हूं कार्यकर्ताओं से बातचीत करने के लिए कि कितनी तैयारी कर चुके हैं, कैसे चुनाव जीतने वाले, क्या रणनीति सब अपना रहे हैं, कितना चुनाव में प्रचार प्रसार करें। तो आइए बातचीत करते हैं, कार्यकर्ता सब बैठे हुए हैं, क्या कुछ कहते हैं, कैसे चुनाव जीतने वाले हैं, क्या रणनीति अपना रहे हैं।
रणनीति साफ है कि जनता आगे है, हम कार्यकर्ता पीछे हैं। यह जो चुनाव है धर्म और अधर्म के बीच चुनाव है। हर युग में धर्म और अधर्म के बीच में चुनाव हुआ है। वो जो अपने आप को समझ रहे हैं कि मोकामा हमारा साम्राज्य है, उनके खिलाफ जनता है, क्योंकि हमारी लड़ाई जंगल राज के खिलाफ है। मोकामा पुरुषार्थ की धरती है, मोकामा भगवान परशुराम की धरती है और वह पूरे बिहार को संदेश देने जा रहा है कि मोकामा की जनता जंगल राज के खिलाफ है। हम 90 के दशक में बिहार को नहीं जाने देना चाहते, इसलिए जनता आगे है, कार्यकर्ता बहुत पीछे हैं और जनता मन बना चुकी है। अब मार्जिन की लड़ाई लड़े। अब हम मार्जिन की लड़ाई कि हम कितनी बड़ी मार्जिन से जीत तो सुनिश्चित है, मार्जिन की लड़ाई लड़ रहे हैं कि कितनी बड़ी मार्जिन से जीतेंगे।
क्या लगता है जीत हो रही है?
2000 का जो चुनाव हुआ था मोकामा का, जिस प्रकार सूरज सिंह का चुनाव हुआ था, संपूर्ण मोकामा एक पैर पर खड़ा था, उसी प्रकार से मोकामा विधानसभा की जनता एकजुट होकर खड़ी है। 3 तारीख का इंतजार कर रही है और संपूर्ण बिहार को हम दिशा दिखाएंगे।
कितना मार्जिन रहने वाला है फिर बताइए कुछ?
हम संख्या में नहीं जाना चाहते हैं, बड़बोलापन नहीं दिखाना चाहते हैं, लेकिन जनता इतनी आगे है कि हमको लग रहा है जो मार्जिन होगा एक अच्छा मार्जिन से जीतेंगे हम चुनाव। और यह चुनाव इसीलिए जीतेंगे क्योंकि बिहार को एक संदेश देना है कि बिहार 90 के दशक में जंगल राज की ओर नहीं जाना चाहता।
क्या कुछ कहेंगे आप, कैसी तैयारी चल रही है?
मैं आपके चैनल के माध्यम से पहले तो पूरे मोकामा विधानसभा की जनता को छठ पूजा की हार्दिक शुभकामना देते हैं। और यह लड़ाई जो है मोकामा विधानसभा में, हम तो घोसवरी मंडल के प्रभारी हैं और जिस तरह से हमने धानुक समाज में, यादव समाज में, पासवान समाज में जो सेंधमारी की है, उससे इस बार इस चुनाव में लग रहा है कि हम लोग बहुत आगे हैं, बिल्कुल आगे।
आगे हैं चुनाव में, जीत हो रही है,
हाँ, हम जीत तो सुनिश्चित है।
सुनिश्चित है।
हमारे बड़े भाई अभी जो बोले कि मार्जिन की लड़ाई चल रही है, हम मार्जिन के लिए मेहनत कर रहे हैं, जीत के लिए मेहनत नहीं, जीत के लिए तो आश्वस्त है जनता, आश्वस्त।
चलिए, क्या क्या कहेंगे आप, क्या होने वाला है इस बार चुनाव में?
मैं पहले आपके चैनल को धन्यवाद देता हूं।
जी
मैं जेपी सेनानी हूं। मैं 77 में जो लड़ाई मैंने देखा था, जनता बदलाव की अंगड़ाई जब लेती है, जनता जब चाहता है कि बदलाव हो, उसी तरह का लहर है। सोनम जी के पक्ष में संपूर्ण मोकामा एक हो गया है, इसलिए इस लड़ाई में हम बहुत आगे हैं। कमल खिल चुका है और मार्जिन जो बोले हमारे साथी बउआ जी कि मार्जिन की बात हो रही है, जीत तो हमारी पक्की है।
जी, चलिए ठीक है। क्या कहेंगे आप लोग, कार्यकर्ताओं के बीच में कितना कितना उत्साह है?
बहुत उत्साह है, बहुत उत्साह है, जीत रहा है, पूरा जीत रहा है।
बहुत उत्साह है, जीत रहा है। फिर इतना शांत क्यों बैठे हुए हैं आप लोग?
शांत कहाँ बैठे हुए हैं जी?
एक नंबर पे हम लोग हैं, दो नंबर की लड़ाई, दो नंबर की लड़ाई है लालटेन और फूलगोभी में। 10,000 वोट से ज्यादा नहीं जा रहा है इस बार। मोकामा की जनता बदलाव चाहती है और बदलाव हो गया है, होगा।
जीत रहे हैं पूरा भाजपा मैं है पूरा मोकामा।
जीत रहे हैं। कितना मेहनत करना और बाकी है चुनाव के लिए? अब तो प्रचार में बस कम ही दिन बचा है।
भारतीय जनता पार्टी की कार्यकर्ता और नेता मेहनत नहीं करता है।
हाँ
यहाँ की जनता, मोकामा की जनता देख रही है, जो इस बार कमल को लेकर आए हैं हम उनको लाएंगे। और इसलिए हमारी प्रत्याशी सोनम देवी इतना वोट से जीत सुनिश्चित कर रही है कि पूरा बिहार देखेगा कि 6 तारीख को कि मोकामा की में जो जीत होगी भाजपा की, इससे पूरा बिहार के इतिहास बदल जाएगा। आने वाला दिन में मोकामा इतना आगे बढ़ जाएगा कि फिर बिहार की सारे विधानसभा 243 जो विधानसभा सीट है उस पर देखेगा कि जनता देखेगी कि नहीं, भाजपा भारतीय जनता पार्टी की प्रत्याशी को हम जिताएंगे और मोकामा की तरह बनाएंगे। इतना सुंदर मोकामा होगा, चारों तरफ विकास होगा, सबका साथ, सबका प्रयास, सबका विकास होगा।
क्या कहेंगे आप, जीत रहे हैं कि नहीं जीत रहे हैं?
जीत रहे हैं तो कहना क्या इसमें, कहना इसमें क्या है?
हाँ
जीत रहे हैं, जीत रहे हैं, पक्का एकदम जीत रहे हैं।
जीत रहे हैं पक्का?
तो कोई लड़ाई में नहीं है, कोई लड़ाई में नहीं है, कोई लड़ाई नहीं है, लड़ाई नहीं है, कोई लड़ाई नहीं है।
कार्यकर्ता, हाँ लड़ाई नहीं है। क्या लड़ाई है कि नहीं है?
जमीनी स्तर से काम चल रहा है।
हाँ
आप जब क्षेत्र में घूमिएगा ना तब आपको दिखेगा कि घर घर झंडा जो है भाजपा का और एनडीए का।
जी,
लोग बोलते हैं, डरते हैं बोलने से, लेकिन जब आप सामने जाइएगा तो आपके कानों में बोलेंगे कि जान डरेंगे नहीं भाई।
तो डरते डरते क्यों है फिर बोलने से?
जो विकास का मुद्दा है, विकास का मुद्दा आप जब लाइएगा तो आपको डर लगेगा।
विकास का मुद्दा लाएंगे तो डर लगेगा, ऐसा क्यों?
हाँ, बिल्कुल डर लगेगा कि जब आप सच बोलिएगा ना तो आपको धकेला जाएगा, पीछे खींचा जाएगा।
हाँ
और देखिए, गरीब गुरबा जो लोग होते हैं ना, वो बोलने से डरते हैं, वो करते हैं। आप क्षेत्र में घूमे देखिए, हर जगह काम होने का जो है हिसाब किताब दूसरा हुआ है। आप बेगूसराय में देख लीजिए।
चलिए ठीक है, आते हैं आपके पास, आते हैं आपके पास।
इधर कह रहे हैं कार्यकर्ता जो है सब कह रहे हैं कि विकास के नाम पे लोग डरते हैं, तो जब लोग डर रहे हैं फिर वोट कैसे करेंगे विकास के नाम पे?
आपने उसको पहले तो मोकामा विधानसभा के जनता मालिकों को छठ पूजा की हार्दिक शुभकामनाएं।
जी
आपने उनकी बातों को मिस इंटरप्रिट किया।
नहीं, उन्होंने जो बोला बस वही बोल रहा हूँ। वो खुद कह रहे हैं कि विकास के नाम पे डर रहे हैं लोग,
विकास ही भारतीय जनता पार्टी का एक ही मुद्दा है, ना जात है, ना पात है, ना धर्म है, ये बस विकास के मुद्दा पे चुनाव लड़ती है। इसलिए विरोधी घबराए हुए हैं और डर का माहौल पैदा कर रहे हैं, ऐसा उन्होंने कहा।
वोट करने वाले हैं लोग फिर यहाँ पे।
वोट एक तरफा परिवर्तन का लहर चल रहा है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी एक ही मूल मंत्र है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। और 27 साल के बाद भारतीय जनता पार्टी ने अपना कैंडिडेट मोकामा को दिया है, तो युवाओं में एक नया ऊर्जा है और परिवर्तन की लहर चल रही है। और इस बार नरेंद्र मोदी की नेतृत्व वाली भारतीय जनता पार्टी का कमल का निशान खिलेगा यहाँ पे।
सोनम देवी जिंदाबाद।
क्या कहते हैं, क्या होगा इस बार चुनाव में?
इस बार कहने की कोई बात नहीं है,
आप लोग कितना मेहनत कर रहे हैं,
हम लोग को मेहनत से कोई मतलब नहीं है। हम लोग जनता मालिक है, जनता के बीच जाते हैं, जनता की आवाज़ है कि वही नीतीश कुमार, वही लालू यादव, उन्हें जेल में बंद करके आज जो ये दोबारा चुनाव हो रही है, किसके कारण हो रही है? कौन 47 में उनको गिरफ्तार करवाया है? ये आप लोग को पूछना चाहिए वो जदयू वाले से, राजद वाले से, कि ये मोकामा में री इलेक्शन जो हो रही है क्यों हो रही है, किसके कारण हो रही है? ये जनता समझ चुकी है कि जनता पे ये जो महंगाई मार पड़ेगी, ये चुनाव में जो इतना
महागठबंधन का दो रूप नहीं चलेगा।
ये नहीं चलने वाला है।
एक बार तो जनता पे अधिक कर्ज, अधिक चुनाव का कर्ज थोपते हैं और दूसरे तरफ उन्हीं को उम्मीदवार बनाते हैं। ये दोहरा मापदंड महागठबंधन का नहीं चलेगा।
कितना उत्साह है कार्यकर्ताओं के बीच में, क्या लग रहा है क्या होगा इस बार चुनाव में?
इस बार कमल खिल के रहेगा एकदम।
मेहनत कर रहे हैं आप लोग,
मेहनत तो खूब हो रहा है, मेहनत में कमी नहीं है। मेहनत जहां हम लोग कार्यकर्ता का बन रहा है, जहां तक मेहनत में आप जाइए महिला समाज से पूछिए कि मोदी जी क्या काम कर रहे हैं। जब कोरोना काल था तो सभी को सुई दिलाने का काम किए, अनाज दिलाने का काम किए, तो जाकर महिला समाज से जाकर पूछिए कि नरेंद्र मोदी का काम कैसा कर रहे हैं। इस बार कमल खिलना तय है और खिल गया, 6 तारीख का इंतजार है।
क्या कुछ कहेंगे आप सब, कैसा चुनाव में तैयारी चल रहा है,
हाँ एकदम, हम लोग तो तैयारी अब पूर्ण की ओर है। 3 नवंबर को
क्या लगता है जीत होने वाला है कि नहीं होगा?
अजय बहुमत से जमानत जब्त होने वाली है अगली कैंडिडेट का।
जमाना जब्त होगा
हाँ एकदम निश्चित रूप से एनडीए का यह परंपरागत सीट है भारतीय जनता पार्टी के लोग इंतजार कर रहे थे कि कमल कब आएगा।
जी। जी।
अटल जी यहाँ 8 बार मोकामा में आए हैं।
लेकिन विरोधी तो जो वो कहते हैं कभी भारतीय जनता पार्टी का सीट ही नहीं रहा है ये मोकामा।
भारतीय जनता पार्टी का सीट कैसे नहीं रहा? एनडीए का गठबंधन रहता था, जदयू को सीट मिल जाता था, इसलिए जदयू जीतती थी। और एक बार चुनाव निर्दलीय जीते हैं, उसमें की कहे यहाँ मोकामा के 2-3 गो 4 गो भाई अपने में लड़ गए हैं, 90-92 हजार वोट लाया, उसी में वो बन गए पहलवान।
तो आप सबके कार्यकर्ताओं के बीच में कितना उत्साह है इस बार चुनाव को लेके?
आप तो नज़ारा देखिए, निकलिएगा तब पता चलेगा। जय श्री राम ही सगर नजर आता है आपको, कहीं नजर कोई आता है क्या? यहाँ कोई दलीय भावना है? कोई दल नहीं है। सब कमल के फूल पर मतदान सोनम देवी को करने जा रहा है। किसी जाति वर्ग धर्म का लोग देखिएगा मेरे ऑफिस या ऑफिस के बाहर जो मेरे कैंडिडेट के जो समर्थक घूम रहे हैं, उसमें हर जाति वर्ग के लोग हैं, चाहे हिंदू हो या मुस्लिम हो या सिख हो या ईसाई हो, जो भी लोग हैं, हम सब भाईचारे के साथ रहते हैं। इस मोकामा में सिख भी हैं, इस मोकामा में हिंदू भी हैं, इस मोकामा में मुस्लिम भी हैं और इस मोकामा में ईसाई भी हैं। सभी लोग, सबका एकदम सबका साथ, सबका आशीर्वाद और सबके प्रयास से कमल फूल खिल रहा है।
तो सबका साथ मिल रहा है आपको? इस वक्त मैं भारतीय जनता पार्टी के ऑफिस में मौजूद था। क्या कुछ यहाँ पे कार्यकर्ताओं से मेरी बातचीत हो रही थी, क्या कुछ कहा इन्होंने आपने सुना। सबका सब यही कहना है कि सब विकास के मुद्दे पे वोट मांग रहे हैं, कार्यकर्ता अपनी पूरी जान फूके हुए वोट मांगने के लिए चुनाव में घूम रहे हैं। और इसी तरह की तमाम खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। धन्यवाद।